आज इस वीडियो में जानते हैं कि बच्चों में ईएनटी यानी कि Ear nose throat से रिलेटेड बीमारियों के लिए ऐसी कौन सी मेडिसिन हैं जो पेरेंट्स घर पर रख सकते हैं ताकि इमरजेंसी में यूज़ कर सकें। तो पहली है सिप्रोफ्लॉक्सासिन EAR ड्रॉप्स। इस EAR ड्रॉप्स का यूज़ एक साल से ऊपर के बच्चों में किया जाता है जब बच्चे के कान से रेशा, पस, मवाद या डिस्चार्ज आ रहा हो। इस दवाई की दो बूंदें दिन में तीन बार पाँच दिनों के लिए कान में डाली जाती है। वैक्स सॉफ्टनिंग EAR ड्रॉप्स, ये दवाई कान में तब डाली जाती है जब बच्चे के कान में इतना वैक्स भर गया हो कि बच्चे को सुनने में परेशानी होने लगे। इस दवाई की दो बूंदें दिन में तीन बार पाँच दिनों के लिए कान में डाली जाती है। नॉर्मल सलाइन नेजल ड्रॉप्स, इस दवाई को तीन महीने से बारह साल तक के बच्चों में तब देते हैं जब भी बच्चे की या तो नाक बह रही हो या नाक बंद हो और नाक से सांस ना आ रहा हो। इस दवाई की दो बूंदें दिन में तीन बार दोनों नॉस्ट्रिल्स में सात दिन के लिए डाली जाती है। जाइलोमेटाजोलिन पीडियाट्रिक्स नेजल ड्रॉप्स, पाँच साल से ऊपर के बच्चों में यदि नाक इतनी बंद है कि मुंह खोलकर सांस लेना पड़ रहा है तो जाइलोमेटाजोलिन 0.05% ड्रॉप्स यूज़ कर सकते हैं। इस दवाई की दो बूंदें दिन में दो बार दोनों नॉस्ट्रिल्स में तीन दिन के लिए डाली जाती है। पैरासीटामोल सस्पेंशन या सिरप, ये दो महीने से ऊपर के बच्चों में बुखार के लिए तो दे ही सकते हैं और सर दर्द, पेट दर्द और कान के दर्द में भी पेन किलर के तौर पर इसे दिया जाता है। छठी और आखिरी दवाई है सिट्रिजिन सिरप। ये एक डीकंजेस्टेंट एंटी एलर्जी सिरप है जो एक साल से ऊपर के बच्चों को तब दी जाती है जब बच्चे की या तो नाक बह रही हो, नाक बंद हो, जुकाम हो, छींकें आ रही हो, कान नाक गले में खुजली हो, कान बह रहा हो या कान में दर्द हो।